Hello friends, welcome to EduHub online classes. दोस्तों, वीडियो में bstc रिजल्ट को लेकर क्या अपडेट है, आपके रिजल्ट आने की संभावना कब से है, कितने नंबर पर आपको काउंसलिंग करवाना चाहिए और अगर आपका काउंसलिंग में नंबर नहीं आता है तो क्या आपके पैसे रिफंड कर दिए जाएंगे, क्या कट ऑफ रहने वाली है और सीटों में वृद्धि की क्या संभावना है। तो दोस्तों, मैं सबसे पहले आपसे बात करूं, प्री डीएलएड का जो रिजल्ट है वो 20 तक, नया सेशन नवंबर में पिछले साल मार्च में शुरू हुई थी कक्षाएं। तो अपडेट ये है दोस्तों कि आपका प्री डीएलडी परीक्षा का जो रिजल्ट है वो 20 सितंबर तक यानी कि 20 सितंबर को आपका रिजल्ट जारी करने की पूरी संभावना जो है बताई जा रही है। डीएलडी पाठ्यक्रम का सेशन समय पर शुरू हो सके इसके लिए हर संभव तैयारी की जा रही है। कोविड की वजह से जो डिले हुआ था दोस्तों, उसको कंट्रोल करके टाइम पर सेशन स्टार्ट करने की बात यहां पर की जा रही है। डीएलएल में प्रवेश के लिए एक सीट पर 22 अभ्यर्थियों में परीक्षा जो है प्रतिस्पर्धा है। दोस्तों आप देख रहे हो, मतलब एक सीट के लिए 22 स्टूडेंट जो है कंपटीशन यहां पर रहने वाला है। एक सीट पर 22 के बीच प्रतिस्पर्धा। पिछले साल प्री डीएलएड परीक्षा में करीब 5.33 लाख अभ्यर्थी शामिल हुए, जबकि इस बार यह संख्या 5.70 लाख के करीब है, यानी कि संख्या में यहाँ पर आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अगर यहाँ पर स्टूडेंट की संख्या बढ़ी है तो सीट भी जो है पूरी संभावना है कि आपकी सीटों में भी वृद्धि की संभावना आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहला रिजल्ट आपका 20 सितंबर को आएगा, उसके बाद जो फर्स्ट काउंसलिंग है वो 30 तारीख से स्टार्ट कर दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो आप निश्चिंत रहें, 20 तारीख को आपका रिजल्ट आ जाएगा। कट ऑफ के ऊपर बात करूं दोस्तों, जनरल की 390 से लेकर 400 नंबर तक का कट ऑफ रह सकता है। एससी की 348, एसटी की 340 से 350 तक, ओबीसी की 385 से 395, एमबीसी 360 से लेकर 370 तक जो है आपकी कट ऑफ रह सकती है। अब सबसे बड़ी बात दोस्तों, रिजल्ट जो है 20 सितंबर को आ रहा है। आपका सब्र जो है थोड़ा सा और बना के रखो, जल्दी ही आपके रिजल्ट को लेकर और भी बड़े अपडेट आने वाले हैं। ठीक है, सीटों में वृद्धि होने की पूरी संभावना बनती है। काउंसलिंग स्टार्ट होने पर आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। एक चीज़ और, अगर किसी के 270 भी बन रहे हैं तो भी उसको काउंसलिंग के अंदर तो एक बार पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि आगे क्या होगा अभी तक कुछ क्लियर नहीं है। 270 वाले को भी पार्टिसिपेट करना चाहिए। अगर आपका काउंसलिंग में नंबर नहीं आता है तो आपके अकाउंट में वापस से जो मनी है वो रिफंड कर दी जाएगी। तो ये दोस्तों rajsthan Bstc result को लेकर बड़ी अपडेट थी।